Hello everyone, I am Deepti. मैं विवेक डेली अपडेट्स चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आप लोगों से एक ऐसे बहुचर्चित विषय पर डिस्कस करने जा रही हूँ जो न केवल स्टूडेंट बल्कि सभी लोगों को ज्ञात होना उपयोगी रहेगा। मैं बात करने जा रही हूँ आवश्यक या अनिवार्य वस्तुएँ संशोधन अध्यादेश 2020 की, जो कि उपभोक्ता मामले एवं खाद्य वितरण मंत्रालय के अंतर्गत आता है और वह 5 जून 2020 से जारी है, लागू है। यहाँ पर मैं किसी अधिनियम की बात नहीं कर रही हूँ, बल्कि एक अध्यादेश की बात कर रही हूँ। अध्यादेश से मेरा आशय है एक ऐसा आधिकारिक आदेश जिसे भारत के राष्ट्रपति के द्वारा जारी किया जाता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 123 के अंतर्गत राष्ट्रपति को संसद के सत्रावसान की अवधि में, इसका मतलब जब संसद का सत्र नहीं चल रहा हो, चाहे वो लोकसभा हो या राज्यसभा हो, उनकी बैठकें नहीं हो रही हो, सेशन नहीं हो रहा हो, उस सिचुएशन में जो है राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करते हैं। इन अध्यादेशों का प्रभाव व शक्तियाँ संसद द्वारा बनाए गए किसी कानून की तरह ही होती है, किसी अधिनियम की तरह ही होती है। अंतर सब सिर्फ इतना रहता है कि ये इनका जो नेचर होता है वो शॉर्ट पीरियड का होता है, ये अल्पकालीन होती हैं। राष्ट्रपति के अध्यादेश जारी करने की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विधायी शक्ति है। ये जो शक्ति है राष्ट्रपति की सबसे महत्वपूर्ण विधायी शक्ति है या लेजिस्लेटिव पावर है। यह शक्ति उसे अप्रत्याशित अथवा अविलंबनीय मामलों से निपटने हेतु दी गई है। वह कोई अध्यादेश, राष्ट्रपति कोई अध्यादेश केवल तभी जारी कर सकता है जब वह इस बात से संतुष्ट हो कि मौजूदा परिस्थिति ऐसी है कि उसके लिए तत्काल कार्रवाई करना आवश्यक है। राष्ट्रपति की संतुष्टि पर असद्भाव के आधार पर प्रश्न चिन्ह नहीं लगाया जा सकता है। इसका अर्थ यह है कि राष्ट्रपति द्वारा अध्यादेश जारी करने के निर्णय पर न्यायालय में इस आधार पर प्रश्न उठाया जा सकता है कि राष्ट्रपति ने विचारपूर्वक संसद के एक सदन अथवा दोनों सदनों को कुछ समय के लिए स्थगित कर एक विवादास्पद विषय में अध्यादेश प्रख्यापित किया है और संसद को नज़रअंदाज किया है, जिससे संसद के प्राधिकार की परिवंचना हुई है। अर्थात इसका मतलब ये है कि हो सकता है कि राष्ट्रपति ने या केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जानबूझकर राष्ट्रपति मतलब संसद की सत्रावसान की अवधि में राष्ट्रपति को यह सिफारिश दी कि आप इस विषय पे अध्यादेश लागू करें। अड़तीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम 1975 में कहा गया था कि राष्ट्रपति की संतुष्टि अंतिम व मान्य होगी और न्यायिक समीक्षा से परे होगी। मतलब उस पर आप कोई भी क्वेश्चन नहीं उठा सकते, उसके खिलाफ अपील नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन फोर्टी फोर्थ constitution amendment act के तहत इस उपबंध का लोप कर दिया गया, अर्थात अब राष्ट्रपति की संतुष्टि को असद्भाव के आधार पर न्यायिक चुनौती दी जा सकती है। अध्यादेश को हम ऑर्डिनेंस भी कहते हैं, ठीक है। और जैसा कि हम जानते हैं कि भारत में संसदात्मक शासन व्यवस्था है, यहाँ का जो वास्तविक शासक होता है या वास्तविक शक्तियाँ जो होती है वो प्रधानमंत्री के हाथों में होती हैं और राष्ट्रपति नाम मात्र का प्रमुख होता है। राष्ट्रपति कुछ करता भी है तो वो मंत्रिमंडल, प्रधानमंत्री और उनकी मंत्रिमंडल के सिफारिश के आधार पर ही करता है। ओके, तो ये जो अध्यादेश भी जारी जो किया गया है राष्ट्रपति के द्वारा, ये भी बेस्ड है recommendation of prime minister and his cabinet. Okay, फिर हम ये देखते हैं कि भारत जो है वो एक लोकतांत्रिक गणराज्य है। भारत का अगर हम प्रस्तावना देखें तो वहाँ पर बात किया गया है कि भारत एक प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और लोकतांत्रिक गणराज्य है। लोकतांत्रिक गणराज्य को अगर हम सरल शब्दों में कहें तो लोकतंत्र का आशय ऐसे तंत्र से होता है या लोकतंत्र उसे कहते हैं जिसमें जनता का, जनता के लिए जनता द्वारा चलाया जाने वाला शासन होता है। जनतंत्र इसी को कहते हैं। मतलब उसका आदि और अंत सारे जनता पे ही बेस्ड होती है, ठीक है। और भारतीय संविधान की प्रस्तावना में ये भी कहा गया है कि उसमें भारत के लोगों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय प्रदान की जानी है। ओके, फिर यहाँ पर हम देखते हैं कि भारत के संविधान में फंडामेंटल राइट की बात भी की गई है और ये जो फंडामेंटल राइट का कॉन्सेप्ट है ये भारत ने संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया है, ये कॉन्सेप्ट फंडामेंटल राइट या मौलिक अधिकार का। हमारे पास वर्तमान में छह मौलिक अधिकार हैं जिसमें right to equality, right to freedom, right to freedom of religion, right against exploitation, culture and educational rights, right to constitutional remedies. समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, शिक्षा और संस्कृति का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। अगर हमारे इन अधिकारों का हनन होता है तो संविधान में कुछ ऐसे प्रोविजंस दिए गए हैं, प्राविधान दिए गए हैं जिससे हमारे इन जो अधिकारों का हनन हुआ है उसके उपचार करने का मार्ग भी बताया गया है। तो यहाँ पर जो राइट टू फ्रीडम है, ठीक है, उसके अंत जो कि आर्टिकल 19 से लेकर के 22 तक है, जिसमें एक बहुत ही महत्वपूर्ण आर्टिकल 21 है, जिसमें बात की गई है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के अधिकार की। प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के अधिकार में हमको बहुत सारे अधिकार आएँगे। इसको हमको सूक्ष्म व्याख्या नहीं देखना है इसकी, केवल मानव को, मानव की दैहिक स्वतंत्रता से ही जोड़कर नहीं देखना है इसमें, बल्कि मानव की प्रतिष्ठा के साथ जीने के अधिकार को भी शामिल किया गया है। जीवन रक्षा का अधिकार, निजता का अधिकार, आश्रय का अधिकार, स्वास्थ्य का अधिकार, आपातकालीन चिकित्सा सुविधा का अधिकार, सरकारी अस्पतालों में समय पर उचित इलाज का अधिकार, निष्पक्ष सुनवाई का अधिकार, राज्य के बाहर न जाने का अधिकार, प्रतिष्ठा का अधिकार, स्वच्छ पर्यावरण, प्रदूषण रहित जल और वायु में जीने का अधिकार, हानिकारक उद्योगों के विरुद्ध सुरक्षा का अधिकार, ये सारे अधिकार हमको मिले हुए हैं। जैसा कि मैंने बात किया था कि भारत के जो संविधान की प्रस्तावना में भारत को एक समाजवादी समाज राज्य कहा गया। समाजवाद कहने का मतलब यहाँ पर मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि जो भारतीय समाजवाद है वो लोकतांत्रिक समाजवाद है, ना कि साम्यवादी समाजवाद। साम्यवादी समाजवाद उस, उसको कहते हैं जिसमें सारी जो पावर है वो सेंट्रलाइज हो जाती है, राज्य के अंडर में ही सारे पावर आ जाते हैं और राज्य जो है उसमें उत्पादन और वितरण के सभी साधनों का राष्ट्रीयकरण कर लेता है और जितना प्राइवेट प्रॉपर्टी होता है उसका पूरा उन्मूलन कर देता है। लेकिन भारत में ऐसी स्थिति नहीं है। यहाँ पर जो है लोकतांत्रिक समाजवाद है और लोकतांत्रिक समाजवाद एक मिश्रित अर्थव्यवस्था में आस्था रखने वाला समाजवाद है, जहाँ सार्वजनिक और निजी क्षेत्र साथ साथ मौजूद रहते हैं। ठीक है, मतलब दोनों का अस्तित्व यहाँ पे संभव है। यहाँ पे मार्क्स की तरह द्वंद्व नहीं हो रहा है कि दोनों में द्वंद्व होता है, ऐसी स्थिति नहीं है, बल्कि दोनों मिक्स्ड हैं। सर्वोच्च न्यायालय कहता है कि लोकतांत्रिक समाजवाद का उद्देश्य गरीबी, उपेक्षा, बीमारी व अवसर की असमानता को समाप्त करना है। भारतीय समाजवाद मार्क्सवाद और गांधीवाद का मिला जुला रूप है। मार्क्सवाद कहने का मतलब जिसमें दो वर्गों के बीच में संघर्ष अनिवार्य हो जाता है। ओके, तो ऐसा कंडीशन नहीं है कि इसमें सार्वजनिक, पब्लिक और प्राइवेट में कॉन्फ्लिक्ट ही हो, ऐसा नहीं है। यहाँ पर लोकतांत्रिक समाजवाद है जिसमें मार्क्सवाद और गांधीवाद का मिला जुला रूप है, जिसमें गांधीवादी समाजवाद की की और जो झुकाव है वो ज़्यादा है। फिर मैं आप लोगों से बात करना चाहूँगी डायरेक्टिव प्रिंसिपल की, DPSP, directive principle of state policy. इसका मतलब है कि जब भी राज्य कानून बनाएगा तो इन कानून, इन जो निर्देश हैं इनको ध्यान में रखकर ही कानून बनाएगा। इसमें भी आर्टिकल 38 के अंतर्गत ये कहा गया है, ये आर्टिकल 36 से लेकर के 51 तक है, जिसमें कहा गया है कि राज्य लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए लोक कल्याण में वृद्धि, लोगों के कल्याण के लिए वृद्धि करने के लिए सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय द्वारा सामाजिक व्यवस्था सुनिश्चित करेगा। ठीक है, अगर राज्य कोई कानून बनाता है तो वो इन सारी चीज़ों को देखे कि इस कानून से, हमारे द्वारा बनाए गए कानून से सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय प्राप्त हो रही है या नहीं हो रही है। ठीक है, इसके अंतर्गत ये भी कहा गया है कि वो सभी नागरिकों के, को जीविका के पर्याप्त साधन प्रदान करे, सामूहिक हित के लिए समुदाय के भौतिक संसाधनों का समान वितरण करे, धन और उत्पादन के जो साधन हैं उनके संकेंद्रण को, उनके केंद्रण को रोकना, अर्थात किसी एक विशिष्ट व्यक्ति, वर्ग विशेष या समुदाय विशेष के हाथ में ही सारे उत्पादन के साधन न हो, अपितु इनका समान वितरण हो, संवितरण हो। ओके, देन हम देखते हैं कि हमको कुछ हमारे संविधान की विशेषता यह है कि यहाँ पे केवल राइट की बात ही नहीं की गई, बल्कि हमारे पास कुछ ड्यूटीज़ भी हैं। ठीक है, फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो आर्टिकल 51 ए के तहत प्रदान किया गया है, जिसमें भी जो है मानववाद की बात की गई है। ठीक है, ज्ञानार्जन तथा सुधार की भावना का विकास किया गया है। लगभग हमारे पास उसमें 11 पॉइंट हैं जिसको हमको जानना चाहिए। फिर हम देखते हैं कि आवश्यक वस्तु अधिनियम क्या है। हम जानते हैं कि भारत में वायरस के प्रकोप को रोकने के लिए, कोरोना वायरस के प्रकोप को रोकने के लिए हर ज़रूरी कदम उठाए जा रहे हैं। सरकार लोगों को जागरूक रखने और उनसे सावधानी बरतने की लगातार अपील कर रही है। मास्क पहनने और सैनिटाइजर से हाथ धोने की सलाह दी जा रही है। कोरोना वायरस को देखते हुए हर लोग मास्क और सैनिटाइज़र की मांग कर रहे हैं, जिससे इनकी मांग में काफ़ी ज़्यादा वृद्धि हो गई है और मार्केट में ये चीज़ें मांग के अनुरूप अवेलेबल नहीं है। ठीक है, एंड यहाँ पर जो है असंतुलन की स्थिति हो गई है मांग और पूर्ति के बीच में। ऐसी स्थिति में सरकार ने कुछ कदम उठाए हैं और उन्होंने, भारत सरकार ने इन चीज़ों को आवश्यक वस्तु के रूप में अधिनियमित कर दिया है। तेरह मार्च 2020 को उपभोक्ता मामले और खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय ने मास्क और सैनिटाइजर को आवश्यक वस्तु के रूप में जो है अधिनियमित या निर्दिष्ट कर दिया है, ताकि अगर मार्केट में मास्क और सैनिटाइज़र की कमी हो रही है तो वो किस वजह से कमी हो रही है उसको दूर किया जाए। हम देखते हैं कि, देख रहे हैं कि लॉकडाउन के पीरियड में जो मूल्य है कीमतों की वो अतार्किक रूप से उसमें वृद्धि हुई है। कोई वस्तु पाँच रुपए की है तो वो उस टाइम, या अभी हम देखते हैं कि वो पाँच रुपए की चीज़ आपको तीस, चालीस, पचास तक मिल रही है। ठीक है, तो ये नॉन रीजनेबल है, अतार्किक है।
ओके, हो सकता है कि मांग अधिक है और पूर्ति कम है तो कई लोग जो है जमाखोरी और काला बाजारी जैसी चीज़ें यहाँ पर आ जाती है। होर्डिंग एंड ब्लैक मार्केटिंग भी एक बहुत बड़ा कारण है मूल्य वृद्धि का, जो कि जानबूझ करके अनैतिक व्यापारी व्यापारियों द्वारा ये किया किया जाता है अनैतिक तरीके से। ठीक है तो इनकी उपलब्धता को सुनिश्चित करने के लिए ही भारत सरकार द्वारा इस, इनको आवश्यक वस्तु के रूप में लिया गया है। आवश्यक वस्तु अधिनियम जो है, ये शुरू में जम्मू और कश्मीर को छोड़कर पूरे भारत में लागू था। ये आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 में लाया गया था। 1955 की स्थिति वह स्थिति है जब भारत को गणराज्य बने छः वर्ष हो गए थे और उस समय की स्थिति अकाल की स्थिति थी। विभाजन का दंश भी लोगों को झेलना पड़ा, भारतीय लोगों को, और लोग बहुत ही गरीबी में थे। यहाँ पे गरीबी, लाचारी बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। तो उस सिचुएशन में भुखमरी भी बहुत ज़्यादा थी। लोगों के पास खाने के लिए कपड़े खा, भोजन, पहनने के लिए कपड़े, ऐसी चीज़ें बहुत नहीं थी। उनके जीवन के अधिकारों का तो हनन हो ही रहा था। तो सरकार ने, तत्कालीन सरकार ने उनकी इन अधिकारों के संरक्षण के लिए आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 लागू किया और ये अधिनियम जम्मू और कश्मीर को छोड़कर पूरे भारत में लागू था। हमको पता है कि भारत जो है भारत में जो जम्मू कश्मीर स्टेट था, वो पहले स्पेशल स्टेटस रखता था बिफोर फाइव अगस्त ट्वेंटी नाइनटीन। ठीक है 1962 में दादरा और नागर हवेली में भी ये लागू हो गया और उन्नीस सौ बासठ में ही क्यों लागू हुआ? क्योंकि उन्नीस सौ बासठ में ही भारत द्वारा इन क्षेत्रों का अधिग्रहण किया गया। 1968 में इसका विस्तार जम्मू और कश्मीर, जम्मू और कश्मीर पर भी हो गया और 1968 से ये पूरे भारत में एक पैन इंडिया ये हो गया। इसका एक्सपांसन पूरे भारत में हो गया। ये जो हम देखें आवश्यक वस्तु अधिनियम, ये क्या करते, ये अधिनियम क्या करता है कि जो वस्तुएँ हैं उनकी जो बढ़, बढ़ती कीमत है उनसे उपभोक्ताओं के अधिकारों का संरक्षण करता है, उनके अधिकारों को सुन, सुनिश्चित करता है, संरक्षित करता है। कुछ वस्तुओं का को वो एज ए आवश्यक वस्तु के रूप में कर देता है और उनको उन उनकी उत्पादन से लेकर के उनके अंतिम वस्तु के स्वरूप तक आने तक की सारी प्रक्रियाएँ सरकार द्वारा नियंत्रित की जाती है। कितना स्टॉक रखना है, कितना प्रोडक्शन करना है, कितना स्टॉक रखना है, कैसे उसका लॉजिस्टिक करना है, ट्रांसपोर्टेशन कैसे करना है, उसका ट्रेड क्या होगा, उसको कितने लिमिट में रखना है, उसकी मूल्य क्या होगी, ये सारा चीज़ जो है केंद्र के हाथों में आ जाता है, राज्य के हाथों में आ जाता है। जो मैंने साम्यवाद की बात की थी, वो वाली स्टेटस हम यहाँ पर देख रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा वो क्यों, केंद्र सरकार क्यों करता है? ताकि उपभोक्ता के अधिकारों का संरक्षण हो सके, ठीक है। जनतंत्र की मैंने बात की थी, यहाँ सारा चीज़ जनता के लिए, जनता द्वारा और जनता का ही शासन होता है, ठीक है। तो ये सारा बेस्ड होता है पीपल पर, ठीक है, और उन्हीं के हित के लिए ये सारा चीज़ किया जा रहा है। लेकिन इससे क्या होता है कि इसमें उपभोक्ताओं के अधिकारों का संरक्षण तो होता है, लेकिन अगर स्टॉक लिमिट कर दी जाए, ठीक है, व्यापार को रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाए, तो इससे किसान और सप्लायर को, ठीक है, उनको किसी भी तरह का प्रोत्साहन नहीं मिलता, बल्कि उन्हें मुझे लगता है कि हानि ही होती है। तो इस स्थिति से निपटने के लिए ही जो अध्यादेश का प्रावधान लागू किया गया है, ठीक है। तो बात करें अगर आवश्यक वस्तु अधिनियम में, तो किन किन वस्तुओं को आवश्यक वस्तु के रूप में लाया गया है, तो उसमें है औषधि, उर्वरक, अकार्बनिक, कार्बनिक और मिश्रित पदार्थ, खाद्य पदार्थ जिनमें खाद्य तिलहन और तेल शामिल हैं, सूत से निर्मित वस्तुएँ, कपड़े, पेट्रोलियम और पेट्रोलियम उत्पाद, कच्चा जूट, जूट के वस्त्र, खाद्य फसलों के बीज, फल और सब्जियों के बीज, पशुओं के चारे, खाद्य फसलों के तहत गन्ने की फसलें भी इसके अंतर्गत आती है। जो आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 है, इसकी धारा तीन के तहत केंद्र सरकार को ये अधिकृत किया गया है कि वो किसी भी वस्तु को आवश्यक वस्तु के रूप में लागू कर सकती है और राज्य सरकार भी अपने अधिसूचना में केंद्र सरकार के इन अधिसूच इन आदेशों को अधिसूचित कर सकती है और किसी भी वस्तु को आवश्यक वस्तु के रूप में लागू कर सकती है, ताकि उन वस्तुओं को एक निश्चित मूल्य पे ही, एक लिमिट में ही मार्केट में लाया जाए और एक निश्चित मूल्य में ही उनको उपभोक्ताओं तक पहुंचाया जाए। अनिवार्य वस्तु संशोधन अध्यादेश 2020, जो कि हमारा मेन टॉपिक है, ये 5 जून 2020 को जारी किया गया। यह अध्यादेश अनिवार्य वस्तु एक्ट 1955 में संशोधन करता है। देखिए, संशोधन जो है वो एक एक्ट में किया जा रहा है, जो है 1955 का एक्ट, जिसकी मैंने अभी बात की, आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955, ये उस एक्ट में संशोधन करने के लिए लाया गया है। एक्ट जो है, अधिनियम, ये दो अलग-अलग चीज़ है, अधिनियम अलग है और इसमें जो संशोधन किया जा रहा है वो उस एक्ट में कुछ संशोधन की बात कर रहा है, जो कि शायद किसानों के लिए और भी अन्य जो सप्लायर्स हैं उनके लिए उपयुक्त नहीं है। तो एक्ट जो है केंद्र सरकार को कुछ वस्तुओं के उत्पादन, सप्लाई, वितरण, व्यापार, वाणिज्य को नियंत्रित करने का अधिकार देता है और अध्यादेश जो है, जो अभी लाया जा रहा है, वो कृषि क्षेत्र में प्रतिस्पर्धा को बढ़ाने और किसानों की आय में वृद्धि करने का प्रयास करता है। जैसा कि हम जानते हैं कि अभी लॉकडाउन की वजह से निम्न वर्ग, मध्यम वर्ग के लोगों को बहुत ही हानि हुई और उनकी हानि की भरपाई उठाने के लिए ही, ठीक है, जो है ये अध्यादेश लागू किया जा रहा है ताकि जो लिमिट लगाए जा रहे हैं, जो लिमिटेशन लगाए जा रहे हैं आवश्यक वस्तुओं के नाम पे, उसको दूर किया जाए, ठीक है। तो इसमें जो अगर हम किसी चीज़ पे रिस्ट्रिक्शन लगा देते हैं तो वो उतना डेवलपमेंट नहीं कर पाता है। इसीलिए मार्केट को क्या किया गया है, लिबरलाइज किया गया है। 1991 में उदारीकरण की नीति भारत सरकार के द्वारा आई गई, जिसमें क्या किया गया कि निजीकरण की प्रवृत्ति को, जो एलपीजी का कॉन्सेप्ट है, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन, ठीक है, तो इसमें क्या किया गया कि मार्केट को खुला छोड़ दिया गया, उनको कंपटीशन करने दिया गया, ठीक है। तभी भारत क्या करेगा, अगर कंपटीशन होता है तभी डेवलपमेंट होता है, ठीक है। तो इसीलिए इसमें क्या कर, कर, करा जा रहा है अध्यादेश की प्रतिस्पर्धा को बढ़ाने के लिए किसानों की आय में वृद्धि करने का प्रयास कर रहा है। तो ये जो रेगुलेशन जो लगाया जाता है अधिनियम के तहत कुछ वस्तुओं पे, जिनका मैंने नाम बताया, तो उन इन रेगुलेट जो सिस्टम है उसको ये थोड़ा लचीला बनाता है, उन रेगुलेशंस को कम करता है और उपभोक्ताओं के हितों की रक्षा भी करता है। खाद्य पदार्थों का रेगुलेशन एक्ट जो है केंद्र सरकार को कुछ वस्तुओं को अनिवार्य वस्तुओं के रूप में निर्दिष्ट करने का अधिकार देता है, लेकिन अध्यादेश में यह प्रावधान किया गया है कि केंद्र सरकार केवल असामान्य परिस्थितियों में ही कुछ खाद्य पदार्थों का, जिसकी हम चर्चा कर चुके हैं, को रेगुलेट कर सकती है। और वो परिस्थितियाँ कैसी हैं? अगर वो स्थिति युद्ध की हो, अकाल की हो, असामान्य मूल्य वृद्धि हो, गंभीर प्राकृतिक आपदा हो, ठीक है। कोरोना वायरस को हम एक तरीके से प्राकृतिक आपदा मान सकते हैं, जिसके तहत उस आपदा को ध्यान में रखते हुए मास्क और सैनिटाइजर को एक आवश्यक वस्तु के रूप में अधिनियमित किया गया था, अधिसूचित किया गया था। एक्ट के अंतर्गत केंद्र सरकार यह रेगुलेट कर सकती है कि कोई व्यक्ति किसी वस्तु का कितना स्टॉक रख सकता है। ओके, अध्यादेश में यह अपेक्षा की गई है कि विशिष्ट वस्तुओं के स्टॉक की सीमा मूल्य वृद्धि पर आधारित होना चाहिए, ठीक है, कि किसी वस्तु का कितना मूल्य में इजाफा हुआ है उस हिसाब से हम स्टॉक की सीमा निर्धारित करेंगे। और ये स्टॉक की सीमा निम्नलिखित स्थितियों में लागू की जा सकती है। पहली स्थिति यह है कि अगर कोई बागवानी उत्पाद है उसके रिटेल मूल्य में अगर 100% की वृद्धि होती है उस सिचुएशन पे, और नंबर टू अगर नष्ट न होने वाले जो कृषि खाद्य पदार्थ हैं उनके रिटेल मूल्य में 50 परसेंट की वृद्धि होती है तो उस कंडीशन में स्टॉक की सीमा जो है निर्धारित की जाएगी। और ये जो वृद्धि है इसकी गणना किस बेस पे करेंगे? या पिछले 12 महीनों के मूल्य या पिछले पाँच महीनों के औसत रिटेल मूल्य, इस भी जो भी कम होगा, ओके, उसके आधार पर की जाएगी। अध्यादेश में प्रावधान है कि कृषि उत्पाद के प्रोसेसर या वैल्यू चेन के हिस्सेदार व्यक्ति पर स्टॉक की सीमा नहीं लागू होगी। यहाँ पे बात की गई है प्रोसेसर या वैल्यू चेन की। इसका मतलब यह है कि किसी वस्तु के प्रोडक्शन से लेकर के उसका जो फाइनल वस्तु बन जाने तक, ओके, मतलब रॉ, उसके रॉ मटेरियल से से लेकर के कोई वस्तु के फाइनल वस्तु तक बन जाने का उसका जो अंतिम रूप है वो निर्धारित होने तक में जो जो भी वैल्यू एडिशन उसमें किया गया है, चाहे वो सर्विस के रूप में हो, चाहे गुड्स के रूप में हो, जो भी हो, तो उसमें जो जो व्यक्ति हिस्सेदार है, स्टेक होल्डर्स हैं, उन पे स्टॉक की सीमा नहीं होगी। लेकिन ये कंडीशन बेस्ड है, उस व्यक्ति का स्टॉक अगर निम्नलिखित से कम होगा, अगर जो प्रोसेसिंग की स्टैंड क्षमता की सीमा कम है तब, और निर्यात की स्थिति में निर्यात की मांग, ठीक है। जैसे वैल्यू चेन के हिस्सेदार का अर्थ मैंने बताया कि ऐसा व्यक्ति जो उत्पाद में संलग्न है या कृषि उत्पाद की प्रोसेसिंग, पैकेजिंग, पैकेजिंग, स्टोरेज, परिवहन या वितरण के किसी चरण में उसका मूल्य संवर्धन करता है, वैल्यू एडिशन जो हमने देखा है, ठीक है, हम देख चुके हैं। सार्वजनिक वितरण प्रणाली की एप्लीकेबिलिटी, उसकी कहाँ तक व्यवहारता है, पीडीएस आपने सुना होगा। अध्यादेश के खाद्य पदार्थों के रेगुलेशन और स्टॉक लिमिट को लागू करने से संबंधित प्रावधान जो हैं, ये जो अध्यादेश हैं वो पीडीएस पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, जिनमें बीपीएल फैमिली को कम मूल्य पे राशन प्रदान किया जाता है वो, या फिर कोई लक्षित टारगेटेड ग्रुप है उसको अगर कोई कम मूल्य पे खाद्य वस्तुएँ प्रदान की जाती हैं, उस सिस्टम पे ये आदेश लागू नहीं होगा। ओके, इस प्रणाली के अंतर्गत पात्र व्यक्तियों को रियायती कीमतों पर खाद्यान्न वितरित की जाती है सार्वजनिक वितरण प्रणाली के में, तो उसमें ये अध्यादेश के जो भी प्रोविजंस हैं वो लागू नहीं होंगे। आशा करती हूँ कि आपको ये अध्यादेश समझ में आया होगा। अगर आपको इसमें कोई भी डाउट्स होता है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। Thanks for watching, good bye.